Gopalganj की सीट जीतना थोड़ा आ, मतलब कैलकुलेटिव जिसको बोलते हैं तो कहीं ना कहीं चूक हो गई हम लोगों से थोड़ी बहुत, लेकिन कुढ़नी में उस उस, उस चूक को हम लोग रिपीट नहीं होने देंगे। एमआईएम तो पूरी तरह से भारतीय जनता पार्टी की बी टीम है और इस प्रदेश में माइनॉरिटी के वोट का कैसे बिखराव हो उसकी स्ट्रैटेजी पे काम कर रहा है। लेकिन भारतीय जनता अपने आप को कमज़ोर महसूस कर रही है और मेरे मेरे उम्मीदवार को मजबूत महसूस कर रही है। चिराग पासवान तो 2020 के विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के बी टीम की तरह एक्ट कर रहे थे।
नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Live Cities. मेरा नाम अभिषेक है। JDU के नेता और बिहार सरकार में मंत्री Ashok Chaudhary मुजफ्फरपुर पहुंचे थे। इस दौरान कुढ़नी उपचुनाव को लेकर उन्होंने बड़ी बात कही। उन्होंने साफ साफ कहा कि Gopalganj वाली चूक इस बार नहीं दोहराई जाएगी। वहीं एआईएमआईएम जो ओवैसी की पार्टी है उसे BJP की बी टीम बताया है, कई सारी बातों को कहा है। वहीं BJP के द्वारा जो आरोप लगाया जा रहा है JDU प्रत्याशी की फोटो वायरल को लेकर, उसको भी लेकर कई सारी बातों को कहा है। क्या कुछ कह रहे हैं बिहार सरकार के मंत्री Ashok Chaudhary, आप वो सुनिए।
कुढ़नी में उपचुनाव है और पार्टी के हमारे उम्मीदवार मनोज कुशवाहा जी चुनाव लड़ रहे हैं। पार्टी ने उनको अधिकार आधिकारिक रूप से उसकी घोषणा कल की है और महागठबंधन के उम्मीदवार हैं। तो हम समझते हैं कि मनोज कुशवाहा जी लंबे समय से इस कुढ़नी विधानसभा पे काम कर रहे हैं। दो दो तीन तीन बार उनको प्रतिनिधित्व करने का मौका मिला था और उन्होंने अच्छी तरह से विधानसभा का प्रतिनिधित्व किया और बहुत मजबूत उम्मीदवार हैं, इसीलिए हम लोग जीत के प्रति आश्वस्त हैं। Gopalganj तो देखिए, Gopalganj की सीट जीतना थोड़ा आ, मतलब कैलकुलेटिव जिसको बोलते हैं तो कहीं ना कहीं चूक हो गई हम लोगों से थोड़ी बहुत, लेकिन कुढ़नी में उस उस, उस चूक को हम लोग रिपीट नहीं होने देंगे। नहीं, हर जगह देखिए, हर जगह हर कंस्टिट्यूंसी में समीकरण डिफरेंट होता है। एमआईएम तो पूरी तरह से भारतीय जनता पार्टी की बी टीम है और इस प्रदेश में माइनॉरिटी के वोट का कैसे बिखराव हो उसकी स्ट्रैटेजी पे काम कर रहा है। जहाँ जहाँ माइनॉरिटी बेस्ड रहता है, जिसको बोलते हैं कंस्टिट्यूंसीज है, वहाँ पर ये उम्मीदवार खड़ा करके चाहते हैं कि उस वोट, मुस्लिम वोट का हम बिखराव करा दें। तो एमआईएम भी यहाँ पर प्रयास करेगा, लेकिन हम समझते हैं कि Gopalganj के बाद मुसलमानों में भी एक सीख आई है, खास करके मुसलमान के जो मतदाता हैं और जो नौजवान मुसलमान साथी हैं उनमें भी ये सीख आई है कि एमआईएम जो है वो सिर्फ और सिर्फ भारतीय जनता पार्टी को जिताने के लिए उम्मीदवार खड़ा करता है। अब देखिए, कब ऐसा है कि जब शराबबंदी लागू नहीं था तो कोई लोग करते होंगे, लेकिन बहुत से लोग एक करोड़ जो सर्वे हुआ है उसमें एक करोड़ लोग ने शराबबंदी के बाद शराब छोड़ा है, तो मनोज जी भी उसमें से एक हो सकते हैं। अब पुराना का फोटो, पहले का फोटो है, वो फोटो अब ये कब का है, नहीं है, शराबबंदी के पहले का है, कब का फोटो है, कौन जानता है। इसी से बात इसने इससे पता चलता है ना कि स्तर जो है राजनीतिक मुद्दों से हट करके व्यक्तिगत मुद्दों पर भारतीय जनता पार्टी, इसलिए कि भारतीय जनता अपने आप को कमज़ोर महसूस कर रही है और मेरे मेरे उम्मीदवार को मजबूत महसूस कर रही है, इसीलिए इस तरह का वायरल करती है।
बिल्कुल हंड्रेड परसेंट। चिराग पासवान ये लोग तो पहले से न समर्थन में है, कोई नया बात थोड़ी है, कोई न्यू पॉलिटिकल डेवलपमेंट स्टेट में नहीं ना है। चिराग पासवान तो 2020 के विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के बी टीम की तरह एक्ट कर रहे थे। उन्होंने भी वैसे उम्मीदवारों को खड़ा किया था जिसको बीजेपी जो सीटें चाहती थी, और अनफॉर्चुनेटली फॉर्चुनेटली वो सीट आ गई जदयू के पास। तो वैसे जगहों पर उन्होंने अपना उम्मीदवार, भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार को उम्मीदवार बनाया, और भारतीय जनता पार्टी ने अपने वोट को लोजपा के उम्मीदवार में ट्रांसफ़र कराया। तो ये कौन नया बात है कि बहुत बड़ा नया कोई पॉलिटिकल डेवलपमेंट हो गया है।
तो आपने सुना कि बिहार सरकार के मंत्री Ashok Chaudhary ने क्या कुछ कहा, कई सारी बातों को कहा है। उन्होंने साफ साफ कहा कि कुढ़नी में हमारी जीत होगी, Gopalganj वाली चूक इस बार नहीं दोहराई जाएगी। वहीं चिराग को लेकर भी कई सारी बातें कही है। चिराग पासवान जो लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उनको लेकर भी कई सारी बातों को कहा है। देखने वाली बात हुई कि कुढ़नी उपचुनाव में क्या होता है। JDU जीत का दावा कर रही है, बीजेपी भी जीत का दावा कर रही है। अब मतदाता किसके साथ जाते हैं, देखने वाली बात होगी। फिलहाल बने रहिए Live Cities के साथ। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए, Facebook पेज को लाइक करिए।